नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। भारत की लगातार कोशिशों के बावजूद पाकिस्तान ने दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार बाईस के बीच सिंधु जल समझौते के नवीनीकरण की दिशा में कोई रुचि नहीं दिखाई। पाकिस्तान के रवैये से खफा भारत ने अब उसे नोटिस जारी किया है। इस नोटिस में उससे पूछा गया है कि वो इस दिशा में कारगर कदम क्यों नहीं उठा रहा। इस दौरान सिंधु जल समझौते की स्थायी कमीशन की पांच बैठक भी हो चुकी है। ये समझौता सितंबर उन्नीस सौ साठ का है। सरकारी सूत्रों के मुताबिक पाकिस्तान के साथ सिंधु जल संधि को पूरी तरह से लागू करने में भारत दृढ़ समर्थक, जिम्मेदार भागीदार रहा है। पाकिस्तान की कार्रवाई ने सिंधु संधि के प्रावधानों पर प्रतिकूल प्रभाव डाला है। इस वजह से भारत को नोटिस जारी करने के लिए मजबूर होना पड़ा। इस नोटिस का मकसद पाकिस्तान को सिंधु जल संधि के उल्लंघन को सुधारने के लिए नब्बे दिनों की चर्चा कराने की मांग की है। ये प्रक्रिया पिछले बासठ सालों में स्थिति बदलने के अनुसार सिंधु जल संधि को अपडेट भी करेगी। इस मामले में भारत की ओर से बार बार प्रयास करने के बावजूद पाकिस्तान ने दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार बाईस तक स्थायी सिंधु आयोग की पांच बैठकों के दौरान इस मुद्दे पर चर्चा करने से इनकार कर दिया। पाकिस्तान के लगातार आग्रह पर विश्व बैंक ने हाल ही में तटस्थ विशेषज्ञ और कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन प्रक्रियाओं दोनों पर कार्रवाई शुरू की। अब ये जानना जरूरी है कि आखिर क्या है सिंधु जल संधि। दरअसल सिंधु जल संधि के प्रावधानों के तहत सतलज, व्यास और रावी का पानी भारत को और सिंधु झेलम और चिनाब का पानी पाकिस्तान को दिया गया है। भारत और पाकिस्तान ने नौ सालों की बातचीत के बाद उन्नीस सितंबर उन्नीस सौ साठ में सिंधु जल संधि पर हस्ताक्षर किए थे, जिसमें वर्ल्ड बैंक भी एक सिग्नेटरी है। दोनों देशों के जल कमिश्नर्स को साल में दो बार मुलाकात करनी होती है। साथ ही परियोजना स्थलों और महत्वपूर्ण नदी हेडवर्क के तकनीकी दौरे का प्रबंधन करना होता है। अब भारत की कोशिश यह है कि पिछले बासठ सालों से पाकिस्तान जिस तरह से समझौते को अटकाता है, उसका कोई स्थायी समाधान निकलना चाहिए। इस पर आपकी क्या राय है, जरूर बताइए। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।